अब अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो आई होप आपने इसका पिछला पार देख लिया है और अगर नहीं तो इसका लिंक आपको कमेंट या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जीसे देखना ना बुलेगा वरना ये वीडियो आपके पल लेनी पड़ेगी अब फिफ्ट एपिसोड की शुरुआत में हम सोफिया को देखते हैं जो रात में अपने घर पर वापिस आती है जाहां उससे एस्टीला सवाल करती है कि वो अब तक कहां पर थी जीस पर सोफिया कुछ नहीं कहती और इवा के पास चली जाती है जाहां राउल डॉक्टर बेल उसका बलतकार करने की कोशिश कर रहे थे और चीसको उसे बचाने का प्रायस कर रहा था पर स्नोफलेक चीसको को पीटने लगता है ताब सोफिया स्नोफलेक कुछ चीसको को मारने से रोकती है फिर ब्लैंक का उसे दूसी दुनिया की जहलक दिखाती है जहां पर एलीना की ह पालत खराब थी और वो सोफया की मदद मांगती है आप अगले दिन चर्च में सब लोग नए फादर की स्पीच सुन रहे होते हैं जहां पर सैंडेला एक दिवार को देखती है जिसे कपड़े से ढखा गया था दूसरी तरफ एस्टेला गुर्यम को बहुत से किताबे दिखा और कहती है और कहती के कल्ट-off-light के योग इस दुनिया को नकली मांते थे और दीसरी दुनिया के पार जाना चाते थे जहां पर दूख और दर्द नहीं है वहीं दूसरी और चीस को सोफया के बार में याद करता है जिसको बचाने पर सैयमineल और हैलिट ने उसे बहुत मारा था और किसी से कुछ ना कहने के लिए धमका आया था फिर चिसको ईवा से मिलने उसके घर पर आता है और उदर इंस्पेक्टर गुलेन ब्लैंका की फोटो अपने जूनियर को देता है और उसके बारे में खोजबिन करने के लिए कहता है वाही चिसको से मिलने के बाद ईवा सो को बनाया है परीस पर ईवा उसे समझाती है और फिर से उनसे मिलने से मना करती है दूसरी और ईस्टिला गुंलिन को लेकर चर्च में जाती है और वहां पर उसे एक पेंटिंग बहुत पहले से ही मौजूद है दूसरी और सोफिया चिसकों से मिलती है और उसे उसके चोड के बार में पूछती है वह ही वो ये भी पूछती है कि क्या तुमने इवा को सब कुछ बता दिया कि वहाँ क्या हुआ था मेरे साथ तब चिसकों कहता है कि मैंने ऐसा नहीं किया जिसके बाद चिसकों उसे किस करती है और उसके साथ सेक्स करने के लिए उकसाती है पर इस पर चिसकों उस पर गुसा करता है कि वो उससे सच्चा प्यार करता है और वो उसे ऐसे नहीं पाना चाता है वो बच चाता है कि वो भी उससे प्यार करे पर सोफिया उसे मना कर देती है जिसके बाद चिसको उसे वहाँ से जाने के लिए कह देता है अब इसकी बाद चिसको इखिलोने के उपर कलर कर रहा होता है और तबी पास में रखा हुआ उसका कैमरा अचानक से ओन हो जाता है जिसमें एक वीडियो चलने लगती है और चिसको उड़कर उसे बंद कर देता है और फिर से अपना काम करने लगता है पर तबी वो वीडियो फिर से चलने लगता है जीसे बंद करने के लिए वो फिर से जाता है और तबी वहाँ पर डेक्टा को आते वे देखता है उदर गुलेन सेंडेला से मिलने उसके घर पर जाता है और उसे बताता है कि चर्च में बने पेंटिंग से कपड़े को हटा दिया गया है जीसे सुनकर सेंडेला चौक जाती है और तबी वहाँ पर मैर आ जाती है और उस पेंटिंग के बारे में पूछती है जिसके बाद उसके पिता उसे वहाँ से बाहर बिज़ देते हैं फिर गुलेन सेंडिला को बताता है कि उस पेंटिंग का संबन कल्ट ओफ लाइट से है और ख़दान वाली घटना फिर से हो सकती है इसलिए उसे मदद करने के लिए कहता है तब सेंडिला उसे पुराने फादर की डाइरी के बारे में बताती है और कहते ही कि वो अपनी डायरी में painting के बारे में लिखे होंगे जिसके बाद गुलनवां से चला जाता है अब दूसरी और मार्कस चर्च से चुराई डायरे को लेकर कहीं जाने के तयारी करता है और राउल से उसकी मां को कबर पर लेकर जाने के लिए कहता है ताब राउल अपने पिता से कहता है कि उस कबर में अंकल की लाश ही नहीं है, तो उस पर फूल रखने से क्या फाइदा? जीस पर मारकस राउल को डाटता है, और उसे जबरदस्ती उस पर फूल रखने के लिए कहता है, फीर वो अपने गाडी में बैठ जाता है, जहाँ पर देखता है कि कोई उसका पीछा कर रहा है उदर एवा से मिलने उसके घर पर सेराफीन आता है और एवा को एक छोटा सा बॉक्स देता है जिसमें एक पत्र होता है जो कि पाबलो ने उनके लिए भेजाता जिसे पढ़कर सोफिया बहुत खूश होती है और फिर वो एवा को भी और उसे वहाँ पर उसकी मा भी दिखाई देती है जिसके बाद उस दुकान से सामान लेकर बाहर भाग आता है अब उसके बाद ही रात में चिसको को डेक्टा अपने वश में कर लेता है जिसके बाद उए गन में गोली बरने लगता है दूसरी और सोफिया और इवा सेराफ इनके घर के पास आ जाते हैं जहां पर पाबलो सोफिया से गले मिलता है और इवा को भी अपने पास बुलाता है पर तबी वहाँ पर पूलिस वाले आ जाते हैं जिनने इवा नहीं वहाँ पर बुलाया था फिर सभी पूलिस वाले पाबलो को गिरफतार कर लेते हैं और वहीं सोफया को गिलन पकड़ कर समझाने लगता हैं और उसी दोरान इवा अपने पिता और सोफया से ऐसा करने के लिए माफ़ी मांगती है पर तब ही सोफया गिलन से अपने आपको छुडा लेती है और सीधे जंगल के तरफ भागने लगती है जिसे पकड़ने के लिए कुछ पू जिसको एक मास्क पहन कर अपने पिता के पास आता है और उन पर गंतान देता है और कहता है कि गोली मार दो जिसके बाद हो वहाँ से चौक पर आजाता है जहांपर कुछ लोग उसका मजाक उडाने लगते हैं ताप चिसको गुसा होकर एक लड़के पर गंतान देता है जिससे बाखी के लोग वहाँ से भाग जाते हैं और फिर चिसको उस लड़के को खुद को नमाक का देवता बताता है और अपने मुँपर गोली मार कर वही धेर हो जाता है और यहीं पर यह एपिसोड समापत हो जात करना ना भूलेगा ता कि आपसे अगला एपिसोड ना मिसो और वह एगर आपको मेरी वीडियो जरा भी पसंद आती है तो प्लीज इसे लाइक जरूर करें और आज के वीडियो में इतना ही आशाय आपको मेरी पसंद आई यदि हा तो प्लीज वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट करना ना भूलें मिलते हैं अगले एक्स्पिनेशन वीडियो में तब तक लिए धन्यवाद दोस्तों